नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश_कुमार_कुशवाहा और एक छोटा सा जो मेरा परिवार देख रहे हैं, ये हर महीने परिवारों का नया नया मेरे जो दुनिया है, मेरा जीवन है, उसमें नए नए परिवारों का एंट्री होता है और ये लोग टाइम निकाल के मेरे पास ट्रेनिंग लेने के लिए आते हैं। ट्रेनिंग बस इसे ये कह सकते हैं कि जो अपना अनुभव है, जो मैंने पढ़ा है और जो इतना दिन हमने संघर्ष किया है, उसका निचोड़ इन तक पहुंचाता हूँ। और मैं एक चीज़ और यहाँ बोल दूँ कि जब अगर बाड़े में आपके मुर्गे हों तो पहले से वो कुछ बोले ना बोले, अगर आप बोलेंगे तो वो भी बोलेंगे। देखिए, एक मुर्गा है, वो शोर मचाना शुरू कर दिया और बीच बीच में उसका आवाज़ आएगा, आया। तो ये जो आप देख रहे हैं, इसमें अनुभवी व्यक्ति और नए लड़के भी इसमें हैं। तो हम इन लोग से पूछेंगे कि जो ट्रेनिंग लेने यहाँ आए हैं, ख़राब मौसम में, यहाँ के ख़राब मौसम में भी bakri_ka_dekhbhal कैसे करें, ये भी इनको घुमा के दिखाया गया है। bakri_palan में क्या-क्या समस्याएं आपको आ सकती है और उसका आप समाधान कैसे करेंगे, ये बताने का पूरा प्रयास किया गया है। एक भावनात्मक ट्रेनिंग, एक दिल तक पहुंच के बातों को समझाने का प्रयास किया गया है। और इसमें बहुत ऐसे अनुभवी लोग हैं जो पहले से bakri_palan कर रहे हैं और इतना दिन से bakri_palan करने के बाद वो उन्होंने मुझे क्यों चुना और ट्रेनिंग का आवश्यकता क्यों पड़ा, ये मैं उनका अनुभव लूँगा, ताकि जो आप नए बकरी पालक हैं जो कर रहे हैं या भविष्य में करने का योजना बना रहे हैं, तो उन्हें ये लगे कि कितना ज़रूरी है bakri_palan में कुछ सीखना या अपना सीखे भी किया जा सकता है, तो क्या ज़रूरी ज़रूरत पड़ा इनको यहाँ तक आने का, ये अनुभव अपना बताएंगे। आप थोड़ा सा आगे आएंगे। ये हमारे बैच के सबसे सीनियर और सीनियर व्यक्ति हैं और ट्रेनिंग लेने के लिए मेरे पास आए हैं। तो ऐसे व्यक्ति पहले भी और भी आते रहे हैं मेरे पास, लेकिन इन जब ऐसे अनुभवी लोग आते हैं तो कलेजा ऊंचा हो जाता है और ये लगता है कि नहीं, मैं सही दिशा में जा रहा हूँ, क्योंकि इतना अनुभव इनका पहले से है, उसके बावजूद भी इन्होंने मुझे चुना, तो कहीं ना कहीं से मैं कुछ अच्छा किया हूँ तभी इन्होंने मुझे चुना है। पिछले कितने पहले तो आप ये बताएं कि आप हैं रहने वाले कहाँ के हैं,
ये हम शिवहर जिला से रहने वाले हैं। ऐसे तो हम किसान है ही हैं, पहले से भी हम लोगों के घर में जानवर bakri पलता ही है।
कितना दिन से इसे bakri_palan में अपना ज़्यादा संख्या में कितना दिनों से कर रहे हैं?
ऐसे तो दो तीन साल से कर रहा हूँ, लेकिन यह है कि बढ़ता घटता रहता है, इसका पूरा अनुभव था नहीं, तो इसलिए मुनासिब समझा कि नहीं चल करके इसके लिए जानकारी पूरा होना ज़रूरी है और थोड़ी थोड़ी सी बातों का भी बारीकी समझ लेना ज़रूरी है ताकि इस नुकसान से बचे और और आगे निकल जाए।
हम्म। तो आप तो इतना दिन से bakri_palan आप घर में भी होते रहा है, जैसे आप पहले भी बताए, और आप खुद अनुभवी हैं और ट्रेनिंग के दौरान भी बहुत सारा अनुभव आपने शेयर किया। तो क्या आपको क्या लगता है कि जो यहाँ आप ट्रेनिंग लेने आए, पाँच दिन का जो आपने कीमती समय दिया, तो क्या लगता है कि दो तीन साल से जो bakri_palan आप कर रहे हैं, तो ये पाँच दिन का ट्रेनिंग में कुछ नया सीख पाए या फिर जो था वही है?
बहुत कुछ बहुत कुछ नया हमने सीखा है। वो तो हम लोगों का एक पहले से जो देखा लोगों का या घरों में, उसी तरह से मैं भी करता रहा, लेकिन यहाँ आने के बाद तब वो वैज्ञानिक तरीके से समझा कि हाँ क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इस चीज़ को समझ सका हूँ।
कितना ज, कितना जरूरी है जब आप जैसे अनुभवी व्यक्ति जो bakri_palan जो पहले से होता रहा या यानी मानिए खानदानी होते रहा है और आप शुरू से किए हैं, आपका इतना एज हो गया, आप सीनियर व्यक्ति हैं, उसके बाद bakri_palan तीन साल से आप अच्छी तरीका से कर रहे हैं और पहले से भी होते रहा है, फिर भी आपको ट्रेनिंग का जरूरत पड़ गया, जबकि यहाँ नौजवान लोग जो नए लोग हैं वो ट्रेनिंग नाम से हड़कते हैं कि ट्रेनिंग क्या करें, करते करते सीख जाएंगे। तो क्या आप इतना एज में करते करते नहीं सीखे?
जी ना, करते करते क्या सीखेंगे, जो आज कर रहे हैं वही कल करेंगे। यही तो सीख रहा हूँ, यही तो कर रहा हूँ, लेकिन जब जानकारी ही नहीं है तो हम क्या करेंगे।
बहुत जो आपका पहले जो नुकसान कुछ हुआ है उस ट्रेनिंग के दौरान आपको लगा कि ये मैं जानता तो मेरा नुकसान नहीं होता?
जी हाँ, ऐसा अगर पहले जानता, इतना जानकारी होता तो वो नुकसान से हम बच जाते। लेकिन ये हाँ, बहुत सारे विषय टकराए और इस चीज़ को नहीं करने के वजह से ही हमने आज तक आगे पीछे आगे पीछे होते रहे।
बहुत ऐसा विषय टकराया क्लास में जिस जो आप
तो इसलिए सौ परसेंट ज़रूरी है कि पहले जानकारी और ट्रेनिंग ले करके ही करें।
यहाँ आना, यहाँ आना कितना सफल रहा आपका?
सौ परसेंट सफल है सर। कहा हुआ है कि बगैर पढ़े लिखे लोगों के सामने अगर हम कोई कागजात रख दे, कुछ भी दे दे, तो उसका क्या वैल्यू है, जबकि वो पढ़ा लिखा है ही नहीं, उस चीज़ को समझ ही नहीं सकता है। तो वही चीज़ है, जब इल्म हो जाएगा तो कोई भी काम करना उसके लिए आसान हो जाएगा। सबसे पहले इल्म का ज़रूरी है।
बिल्कुल सही जी, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। मैं तो बस शुरू से कहते रहा हूं क्योंकि मैंने bakri_palan में इतना समय बिताया है, जगह जगह जाके ट्रेनिंग दिया है, गवर्नमेंट संस्थानों में ट्रेनिंग देता हूं और प्राइवेट ट्रेनिंग हर महीने अपना चलता रहा है। तो मैंने शुरू से भी ये फील किया है bakri_palan पालक होने के नाते कि आप कहीं ना कहीं से, ज़रूरी नहीं है कि उमेश_कुमार_कुशवाहा ही परफेक्ट है, जो व्यक्ति आपको अच्छी तरह से समझा पाएँ उनसे ट्रेनिंग जरूर लें, क्योंकि ये लाइव स्टॉक का बिजनेस है और वन वे रास्ता है। अगर इसमें एक बार आप आ गए तो इसमें रिटर्न होने का जगह नहीं है। अगर रिटर्न हो गए तो बहुत बड़ा लॉस और मानहानि होगा, सामाजिक अवहेलनाओं का सामना करना पड़ेगा। इसलिए जब आते हैं इसमें तो बहुत सोच समझ के आएँ और कहीं ना कहीं से प्रशिक्षण लेके ही bakri_palan में आएँ। जैसा कि एक अनुभवी जो आपके सामने बताया कि इतना दिनों से इन्होंने कर, ये bakri_palan कर रहे हैं, फिर भी यहाँ आने के बाद ये नया चीज़ को सीखे हैं। जैसे आपके सामने ये दिख रहे होंगे अनुभवी व्यक्ति, बताने की ज़रूरत नहीं है। इन लोग का जो एज है, इस एज में जब इन लोग को ज़रूरत पड़ा कि नहीं भाई हमें कुछ और आधुनिकता जानना चाहिए, तो इससे साफ जाहिर बात है कि नए लोगों को तो बिल्कुल कहीं ना कहीं से, कहीं ना कहीं से कह रहा हूँ, सीखना बहुत ज़रूरी है कि कहाँ के रहने वाले आप हैं और कितना bakri बकरियों से farming कर रहे हैं।
जी, इस वक्त मेरे पास जो है वो उन्नीस बकरियां हैं और मैं रहने वाला उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट बिजनौर से हूँ। और काफ़ी दिनों से बकरियां तो घर पर रहती ही हैं, लेकिन इस वक्त जो है उन्नीस बीस बकरियां मेरे पास हैं। लेकिन कुछ ना जानने की वजह से, ट्रेनिंग ना लेने की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान उठा पाए हैं। अगर इससे पहले ट्रेनिंग ले लेते तो हो सकता था कि हम इतना नुकसान ना उठा पाते। जैसे कि मेरे पास चौदह बच्चे मर चुके हैं न जानने की वजह से। दवाइयों का कोई पता नहीं है किस तरह का रख रखाव कैसे करना है, क्या उनको ज़रूरत इस वक्त खाने की है, क्या पिलाना उनको है, कुछ भी मालूम नहीं था। और बस जैसा कि एक परंपरा चली आ रही है बरसों से बड़ों की, उस तरीके से bakri_palan हम करते चले आ रहे थे। लेकिन अब वो हमें ऐसा लगा कि अब इस तरीके से जो है bakri_palan नहीं हो पाएगा।
पहले क्या था कि पहले इतना घनत्व में लोग नहीं रख पाते थे, चराने का साधन था और वातावरण भी इतना दूषित नहीं था, लेकिन अब समय बदला है, कम जगह में आपको ज़्यादा रखना होता है। जब ट्रेनिंग आप लेने आए हैं तो आप देखें कि आपके ट्रेनिंग के दौरान ही बहुत सारे बकरियों ने बच्चे को जन्म दिया है और आपके सामने सभी बच्चे अभी पड़े हुए हैं, एक को भी छुपा के नहीं रखा गया। तो आप यहाँ देखने के बाद जो आप बोले कि 12-14 बच्चे मर गए, तो यहाँ जो ट्रेनिंग हुआ या फिर आपने जो सामने बच्चे को जो आप देख रहे हैं, तो अब क्या लगता है कि आप कहीं गलती कर रहे थे और अब बचा लेंगे?
अब तो हमें ऐसा लग रहा है कि अब तक तो एक अगर सही हालत में देखा जाए तो ऐसा लग रहा था कि bakri_palan तो हम कर रहे थे लेकिन एक तरह से अंधे थे, यानी कि दिख भी नहीं रहा था। और यहाँ आने के बाद ऐसा लगा कि जैसा कि अभी हमारी आँख खुली है और हम क्या कर रहे थे और यहाँ आकर के देखा तो यहाँ क्या कर रहे हैं। अब उम्मीद ऐसी है कि हमने umesh सर से जो ट्रेनिंग लिया है, उन्होंने हमें इस तरीके से, आपने इस तरीके से हमको समझा दिया और बताया है, पढ़ाया है, लिखवा दिया गया है कि अब हमें उम्मीद ये है कि आगे चल के हम जो है नुकसान की सूरत नहीं देख पाएंगे। बाकी तो अल्लाह मददगार है।
जी बिल्कुल, ऊपर वाले के म-, कर-, कर्म से ही मैं ये काम करता हूँ जो आप लोग का हेल्प कर पाता हूँ। इंसान ऊपर वालों के ही इशारा से चलता है, ये मैं मानता हूँ। तो bakri_palan में छोटे-छोटे बच्चे को किस तरीक़ा से बचाएं, ये पहले वाले में और अब के farming में बहुत ज़्यादा अंतर है। ये अनुभवी लोग इतना करने के बाद खुद समझ के आपको के सामने बातों को रख रहे हैं। और इंटरव्यू का मतलब बस यही होता है कि जो आपके दिमाग में चलता है कि करते करते सीख जाएंगे, तो जब करते करते इतना अनुभवी व्यक्ति नहीं सीख पाए तो आप क्या सीखेंगे, और सीखेंगे तब तक बहुत बड़ा लॉस हो चुका होगा।
जी सर।
आप उमेश_कुमार_कुशवाहा को ही क्यों चुने, जबकि मैं बहुत भीड़ से हटके रहता हूँ, मेरा तरीके अलग हैं, तो क्यों चुने और यहाँ आके मेरे में क्या आए आप?
जी सर, बात यह है कि हम बहुत टाइम से आपकी जो है वीडियो देखते थे और वीडियो को देख कर के कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी तो उसको भी इस्तेमाल करते थे और, और लोगों की भी वीडियो हम देखते थे, लेकिन हमें जो आपकी बातों में इंटरेस्ट लगा, यानी कि जो, अ, समझाने का, जो बोलने का तरीका है, और दूसरी बात ये है कि हमने औरों को देखा तो वो ट्रेनिंग तो दे रहे हैं लेकिन अपना खुद वो नहीं दिखाते हैं जैसा कि आप प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं, और आप अपनी वीडियो अपने फार्म में अपने काम को बना करके और तब हमारे सामने रखते हैं।
तो यहाँ क्या आपने देखा, जो मैं वीडियो में दिखाता था कि अपने फार्म में मैं खुद कर रहा हूँ, तो यहाँ क्या देखा आपने? वहाँ आने के बाद कोई अंतर देखा या यहाँ भी देखा कि उस तरीका से हो रहा है?
जिस तरीके से आपकी सारी वीडियो देखते थे इसी तरीके से आपने अब यहाँ जो हमारे सामने ट्रेनिंग दिया है, हमको जो ट्रेनिंग दिया है वो बिल्कुल सेम है, उसमें ज़रा सा एक भी कोई फ़र्क, कोई अंतर नहीं है।
अब लग रहा है कि आप सही जगह पे हैं, ऐसा लग रहा है?
बिल्कुल हम पहले से ही बिल्कुल इस बात, बात से वो मतलब वो है कि हम पहले से ही अपनी सही जगह पर पहुँचे हैं।
कोई बनी बनाई बात नहीं है, जो रियल है वही रियल है।
जी।
आप तो भी मेरा चैनल शायद देखते थे, आप बताए।
कि जी हाँ, दो दो तीन साल से मैं देख रहा हूँ, लेकिन मैं बहुत चैनल है तो किसी पर भी देखता हूँ देखता हूँ तो एक नहीं पाँच दस देखता ही रहता हूँ।
हम्म हम्म
लेकिन जो रियल हमने आपका देखा सुना और अपने दिल से समझा कि हाँ यही शख्स है जो मतलब ज्ञान के लायक है।
सही जगह पर पहुँचा सकते हैं।
हम्म
हाँ ज्ञान हमें तो ज्ञान चाहिए
ज्ञान मिल सकता है।
हम्म।
मतलब और क्या चाहिए?
यहाँ आने के बाद उस भरोसे पे खरा उतरा मैं।
तो यहाँ भी आइए और वहाँ दिल ने यही सपोर्ट किया कि हाँ ये बंदा सही है और यहाँ चल कर के ही इल्म का पूरा होना मुनासिब है।
ट्रेनिंग लिया जाए।
जो सोच के आए थे यहाँ पूरा मिला वो चीज़ें।
जी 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 जी, एकदम सौ परसेंट मिला।
सर, सर हम हम आपके पास तक इसलिए पहुँचे कि सिर्फ अकेले अपने दिल से नहीं,
जो कहना है वो करना है।
हम्म।
बच्चे भी आपकी वीडियो देखते थे।
हाँ, सुभान
बच्चों का भी यही फैसला था कि आपको umesh सर के पास ही ट्रेनिंग लेने के लिए जाना है।
करेजा ऊंचा हो जाता है। बात है कि मैं कोई बिजनेसमैन नहीं हूँ, मैं उतना दुनियादारी भी नहीं जानता, मैं एक बकरी पालक हूँ। और इस तरीका का जो होता है कि भाई घर से मेरे बच्चे भी, मेरे घर के और भी लोग ये कह रहे थे कि umesh सर से ही ट्रेनिंग लो, तो अच्छा लगता है कि मैंने कुछ तो कर्म अच्छा किया है कि लोग मुझे इतना पसंद करते हैं। फिर भी मैं कहूँगा कि मैं ही धरती पे नहीं हूँ, बस मकसद है कि आप ट्रेनिंग कहीं से लें, जहाँ से इस तरीका से जो आपके दिल में गड़े हैं, जिनको आप विचार आपको अच्छा लगता है, उनसे ट्रेनिंग लें। मे-, मेरा सोच है कि बस आप ट्रेनिंग ले के farming करें, किससे लिए हैं उससे कोई मतलब नहीं। जैसे यहाँ और भी अनुभवी भाई मेरे पढ़े लिखे नौजवान bakri_palan में कुछ पहले से कर रहे हैं, कुछ नए आना चाह रहे हैं, तो हम इनसे ये पूछेंगे कि जो ट्रेनिंग लेने आए तो बहुत सारे लोग को दिमाग में रहता है कि ट्रेनिंग बाद में ले लेंगे, पहले सेट बना लेते हैं या bakri ले आते हैं। तो कुछ ऐसा भाई भी हैं जो पहले सेट बना लिए हैं और उसके बाद आए हैं। तो हम आपसे ये पूछना चाहेंगे, पहले तो अपना एड्रेस बता दीजिएगा, उसके बाद ये बताइएगा कि जो आप सेट पहले बना लिए और हम बोलते हैं कि भाई कहीं ना कहीं जो आप जहाँ से भी आप सीखना है सीखिए, उसके बाद सेट बनाइए। तो क्या लगता है कि सेट पहले बना के आप ठीक किए या ट्रेनिंग के बाद बनाते तो अच्छा रहता?
नहीं सर, पहले बना के तो बिल्कुल गलत किया मैं।
हम्म।
अब जा कर के बनाएँगे तो सही से बनाएँगे। पहले जो बनाया था उसमें बहुत सारी गलतियाँ थी।
पहले जो सेट आपने बनाया तो क्या सोच के बनाए थे और मैंने क्या दिमाग में चल रहा था?
पहले का ये था कि बनाए थे जिस हिसाब से कि मतलब उधर से भी अगर खुला छोड़ दे, दक्षिण साइड से भी, तो हवा आर पार करेगी। मगर यहाँ पे आने के बाद पता चला कि नहीं, उत्तर से ही मेन रहना चाहिए था।
उसके बाद ये कोई थोपा नहीं गया है आप पे, आप बाड़े में घूमे, रात में भी घूमे, अभी भी हैं, तो आप ये फील किए होंगे कि नहीं मैं अगर खोल दिया हूँ तो ये ठंड में मुझे परेशानी होता, बंद है तो सही है।
नहीं सर, बंद है तभी सही है, हम गलत किए हैं सर।
मैंने ये आप तो कहते हैं ना कि कहीं से भी ये मानते हैं कि कहीं ना कहीं से कितना भी पढ़ा लिखा व्यक्ति हो, अगर नया लाइन में जा रहा है तो पहले सीख ले, उसके बाद सेड का निर्माण करे।
बिना ट्रेनिंग का सक्सेस नहीं है सर goat_farming. कर लेगा अलग सी बात है, मगर सक्सेस नहीं पाएगा।
कोई भी लाइन में सीख के करे। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, इन सेड में इन्होंने पैसा खर्च किया, अगर पहले आ जाते, आना ही था इन्हें, तो यदि पहले आ जाते, हालांकि इनका बुकिंग पहले से ही था, लेकिन घर में शादी, आप ही का शादी था, ये शादी विवाह में रह गए, इनका शादी था तो छोड़ के तो आते नहीं, तो ट्रेनिंग डिले हो गया, तीन महीना पहले से इनका बुकिंग था।
जी जी, मेरे ही साथ।
मैं छोटे छोटे बैच लेता हूं ताकि हर एक भाई को बढ़िया से समझा पाऊँ। हाँ, एक बात और मैं कहना चाहूँगा कि अगर मैं बड़ा बैच रहता, पच्चीस तीस लोग रहते एक बैच में, पचास लोग, तो क्या इतना अच्छा से ट्रेनिंग हो पाता?
नहीं सर, इतना अच्छा से क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं और आप समझ नहीं पाते हैं, उसमें फ्रॉड हो जाता है।
तो इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि बहुत कम लोगों को बुलाऊँ, इसीलिए मैं थोड़ा लाइट में कम रहता हूँ। जो मुझे दिल से पहचानते हैं वही आए, मैं ये नहीं कि आ जाइए, आप भी आइए, आप भी आइए, उससे तो मैं तो कमा लूँगा, लेकिन आप कुछ लेके यहाँ से नहीं जाएंगे। तो लेके तभी जा सक, जा सकते हैं जब संख्या कम हो। इसमें और भी भाई हैं जो bakri_palan कर रहे हैं, कोई हैं जो बोलेंगे? हाँ, इसमें मैं नए लोगों को कम मौका दे रहा हूं, क्योंकि नए लोगों को तो मैं कुछ भी बोलूँगा तो बोलेंगे कि बहुत अच्छा आप बताए, लेकिन जो व्यक्ति पहले से कर रहे हैं वही दिल का आवाज़ उनका निकलेगा कि मैंने सही किया या नहीं किया और क्या सीखना ज़रूरी है। थोड़ा सा ये आइएगा, ये भाई हैं, खुद बताएंगे कि कहाँ से हैं और ए, पहले आप कहाँ से हैं जो बताइए।
हम जिला सिद्धार्थनगर यूपी से हैं।
यूपी से हैं। तो कितना दिन पहले से आप bakri_palan कर रहे हैं?
हम वैसे तो farming के तौर पे आठ साल से कर रहे हैं।
बहुत लंबा समय होता है आठ साल। तो आठ साल से farming कर रहे हैं तो फिर क्या कैसा कैसे जरूरत पड़ा कि फिर से सीखना चाहिए, कहाँ दिक्कत आ रहा था उसमें?
आठ साल से कर रहे हैं, लेकिन हमको फ़ायदा कुछ नहीं मिला, खाली हमारा नुकसान होते गया।
हम्म, हम्म।
<clears throat> लेकिन हम सीख नहीं पाए, इसलिए कि हम अकेला कमाने वाले परिवार हमारे पीछे, इसलिए हम सीख नहीं पाए। लेकिन कुछ मौका मिला, इसलिए हम सीखने के लिए आए कि नुकसान बहुत हो रहा है, बगैर सीखे ये काम करना बेकार है।
तो क्या लगता है कि जो आठ साल आपने किया, बहुत लंबा समय होता है आठ साल, तो आठ साल जो आपने वहाँ समय दिया और यहाँ आप मात्र पाँच दिन का ट्रेनिंग है, तो क्या लगता है कि आठ साल और ये पाँच दिन कैसा रहा? पाँच दिन
पाँच दिन बहुत बढ़िया रहा। पाँच दिन में जो जानकारी मिली, बहुत जानकारी मिली।
क्या लगता है कि आठ साल में जो हम नहीं सीख पाए थे वो पाँच साल में, पाँच दिन में सीखे?
बहुत सीखे, बहुत सीखे।
मैंने क्या क्या नुकसान हो रहा था और ये ट्रेनिंग से आपका क्या फायदा हो?
नुकसान ये हो रहा था कि जो इस चीज़ का हमको इलाज करना चाहिए वो हमें मालूम नहीं था, इसलिए हमारा नुकसान हो रहा था, बकरियां मर जा रही थी।
हम्म।
अब जो जानकारी हो गई है उस चीज़ का हम इलाज करेंगे।
ट्रेनिंग के दौरान ये, ये चीज़ें आपका जो घटना घटा, नए लोग को तो कोई घटना घटा हुआ होता नहीं है, वो नए हैं, जैसे भाई लोग नए हैं तभी करेंगे, लेकिन आप आठ साल से कर रहे हैं तो ट्रेनिंग में जो हमने बीमारियों का लक्षण, बीमारियों का कारण और उनका उपचार बताया, तो क्या ऐसा कोई आपके साथ हुआ ट्रेनिंग के दौरान लगा कि मैं ये जानता तो बचा लेता, क्योंकि लक्षण तो भाई और ये मैं दवा नहीं दे पाया था, और जो ये पढ़ाई के दौरान बताया जा रहा था बिल्कुल मेरी बकरियों का नुकसान ऐसे ही हुआ था, मैं जानता तो बचा लेता, ऐसा कुछ हुआ था?
हाँ जी सर, जितना बताए हैं आप पढ़ाई में उतना ही मेरे साथ घटना पूरा हुआ है। उसी तरह मेरी बकरियां और बच्चे मरे हैं। अगर वो मालूम होता तो वह दवा हम इलाज हम करते।
बहुत ज़्यादा खर्च नहीं होता दोस्त, कहीं भी आप घूमने जाते हैं तो एक पेट एक ऐसा चीज़ है जो मानेगा ही नहीं, आप खाना खाएंगे ही और वहाँ रहने का सुविधा, इंसान रात में कहाँ भटक के रहेगा, तो रहना पड़ता ही है। तो कहीं भी आप ट्रेनिंग लेने जाते हैं तो आपका जो रहने का व्यवस्था करना होता है और जो खिलाना होता है, बस उसी का खर्च लगता है। आज के समय में जो ट्रेनिंग देना चाहते हैं या फिर लेना चाहते हैं, कहीं भी जाएँ तो उससे ज़्यादा नहीं लगता। मैं समझता हूँ कि जो आप कहीं भी आप घूमने चल जाएँ तो बस वैसे ही भी आपको उतना खर्च हो जाएगा, क्योंकि रहने खाने का व्यवस्था करना होगा, तो उतना ही लगता है। लेकिन उतना ही देकर किन्हीं के यहाँ आप बिल्कुल जाकर ट्रेनिंग लें, या फिर सरकारी ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो हर राज्य के हर ज़िले में सरकारी संस्थानों द्वारा आरसेटी, केवीके, आत्मा द्वारा ट्रेनिंग दिया जाता है, वहाँ से भी ट्रेनिंग ले सकते हैं। मीनिंग है, मतलब है, मकसद है कि आप बिना सीखे ना करें। इसमें भाई मेरे सब ट्रेनिंग लेने के लिए आए हैं, तो इसमें मैं मैं किन्हीं को ये नहीं बोला हूँ कि आपसे इंटरव्यू लेना है, मैं इसे ये पूछूंगा जी, बस मैं अचानक मैं आगे कर देता हूँ कि अपना जो ओपिनियन देना है दें, इसलिए क्योंकि मैं अपना चैनल खुद चलाता हूँ और प्रचार इसी बहाने मेरा अपना चैनल का हो जाता है, क्योंकि मैं ट्रेनर हूँ और तो अपना प्रचार तो भाई करूँगा ही, कोई दूसरा से कराते हैं, मैं अपना खुद करता हूँ, जो भी छोटा सा चैनल है उसी से। और एक वीडियो बन जाता है तो मैं बाद में भाइयों को ये लगता है कि umesh सर के पास गए थे, ये भी देखते हैं अपना वीडियो, और मेरे पास भी एक पहचान होता है कि मैं इन लोगों को ट्रेनिंग दिया था जी, और ये 10 साल 20 साल बाद भी हम वीडियो पर इसी चेहरे के रूप में, इसी उम्र के रूप में दिखाई देंगे, चाहे हम जितना बुजुर्ग हो जाएं। इसलिए एक वीडियो भी बहुत मायने रखता है। तो इसमें कुछ और कोई बोलना चाहेंगे? बोलेंगे? बोलेंगे? ठीक ठीक है। बट आप कहाँ के रहने वाले हैं सर?
हम मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं।
जी।
हम भी दो साल पहले जो है स्टार्ट किए, ये सोच करके कि गांव में जो है बहुत से आदमी रख लेते हैं, उसी तरह हम भी जो है से दो चार से स्टार्ट किए।
हम्म हम्म
लेकिन ये जब जनसंख्या बढ़ने लगा तो इसमें बहुत सा ऐसा बीमारी आने लगा जिसके कारण जिसके कारण बहुत सा जो है से नुकसान हुआ।
हम्म
लेकिन यहाँ आके हमें पता चला कि चराई पर रहने वाली और स्टॉल फीड पर रहने वाली बकरियाँ को क्या क्या चीज़ का ज़रूरत है। यहाँ आके हम सारा सीखे। अगर ये ज्ञान हम पहले अगर ज्ञान प्राप्त कर लिए होते तो शायद हम बहुत आगे निकल चुके होते। और नए आदमी के लिए कहने चाहेंगे कि पहले वो आकर ट्रेनिंग ले ले, फिर वो जाकर सेट बनाए और इस पर जो है विशेष जानकारी लेकर ही आगे बढ़े। नहीं तो हम लोग तो इसका जो है घटनाक्रम को झेल चुके हैं, आप इस पर जो है से अमल ना करें।
जैसे आप तो मेडिकल लाइन में है।
हाँ, नुकसान का हा, हानिकारक हम मेडिकल लाइन से भी है, मेरा भाई सभी प्रैक्टिशनर है, लेकिन फिर भी हम नहीं बचा पाते थे।
हाँ।
उन आदमी का बहुत ऐसा दवा है जो बकरियों पर जो है से असर नहीं करता है, उसको लगाते रहे, वो मरना है मर गई।
आपका तीन भाई इस लाइन में हैं, डॉक्टरी लाइन में है, मेडिकल हॉल आपका खुद है, तीन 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 है।
हाँ। हाँ, तीन तीन भाई लोगों का है।
उसके बाद भी जो बकरियों का बीमारी जो आया उसको, उसमें आप उसको पूरी तरह से नहीं बचा पाए, यही बात है ना आप बता रहे थे?
हाँ, ट्रीटमेंट होता रहा, लेकिन वो न बीमारी का पहचान है कि मनुष्य का कौन देना है, वही मनुष्य की तरह ही उसमें जैसे इंजेक्शन वगैरह दवाई वगैरह देते रहे, लेकिन फिर भी वो कारगर नहीं हुआ, मर गई।
हम्म। तो यहाँ आने के बाद क्या आपको लगा कि अगर मैं ये चीज़ें जानता तो मैं बचा लेता?
हाँ, यहाँ यहाँ आने के बाद अगर पहले हम आ जाते तो ये पूरा ज्ञान जो है हमको मिल जाता तो शायद हम बचा लेते, शायद नहीं पूरा हंड्रेड परसेंट बचा लेते।
कितन
और बचाने की तो बात की बारी, हम वो बीमारी को आने ही नहीं देते अपने बारे में।
बिल्कुल बिल्कुल, सबसे बड़ी बात है कि यहाँ आपको डॉक्टर भले न बनाया जाता हो, डॉक्टर तो आप खुद बन जाते हैं। जब अपना बकरियों का प्राथमिक उपचार कर पाते हैं, बीमारियों से बचा पाते हैं और बीमारी हो जाने के बाद स्वयं ट्रीटमेंट कर पाते हैं, तो एक तरह से कहा जाए कि आप बकरियों के लिए तो हो जाते हैं तैयार, लेकिन बीमारी हो ना, इस पे मेन फोकस किया दिया जाता है कि बीमारी होता क्यों है, उसको हम कैसे रोक पाएंगे। तो कितना अभी संख्या बकरियों का आपका है?
बीस बाईस बकरी की संख्या अभी है।
बीस बाईस की संख्या है।
हम्म।
आपको क्या लगता है कि ट्रेनिंग लेने के बाद पहले से कितना और अभी कितना प्रतिशत ज्ञान में इजाफा हुआ है आपका?
पहले तो जीरो थे और यहाँ आने के बाद हम जो आपसे पढ़े जो सीखे उसके हिसाब से पहले जीरो थे, लेकिन यहाँ से उम्मीद है कि अब यहाँ से जाएंगे तो कामयाबी की तरफ बढ़ेंगे और आगे भी परेशानी अगर आता है तो आप हेल्प करने के लिए जैसे सदैव तैयार हैं।
जीरो दो साल में थे। देखिए, पहली बात तो ये जो इन्होंने बोला कि तीन मेडिकल हॉल है फिर भी हम उसको नहीं कर पाए, कारण है कि वो जानकार हैं तभी वो प्रैक्टिस कर रहे हैं। लेकिन होता क्या है कि जो bakri_palan है, जो बकरियां हैं, जब आप घनत्व में लाते हैं तो इसका शरीर में क्या घटा, किस चीज का कमी हुआ जो बाहर ये पूरा कर लेती थी, वो आपको जानना होगा। और वो जानने के लिए एक बकरी पालक से मिलना ही होगा। एक बकरी पालक जो बकरी पालक पालन के बारे में पढ़ा हुआ व्यक्ति हो, जो उसके उस काम को कर रहा हो और उसका डीपली नॉलेज रखता हो, उससे मिलेंगे तो ही आप जान पाएंगे, क्योंकि उन्होंने बकरियों पे शोध किया है। इसलिए बकरी पालक से ट्रेनिंग लेना बहुत ही जरूरी हो जाता है। और ट्रेनिंग इतना इंपॉर्टेंट है, वो आप जब करते हैं और अपना बिना ट्रेनिंग लिए हुए कर लेते हैं तो आप जब पछताते हैं तो आपको समझ में आता है और तब तक आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। दोस्तों, कहीं ना कहीं से ट्रेनिंग लेके ही करें, विदाउट ट्रेनिंग bakri_palan ना करें, आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। और मैं बार बार ये बातों को रिपीट करता हूं कि ट्रेनिंग का मतलब उमेश_कुमार_कुशवाहा नहीं, ट्रेनिंग का मतलब ट्रेनिंग होता है, जानकारी होता है, जहां से भी मिले लेकिन लें, क्योंकि इसमें जो नुकसान होता है उसका कल्पना अभी आप नहीं किए हैं जितना बड़ा नुकसान इसमें हो जाता है। तो अगर सीखे हुए होते हैं तो नुकसान का संभावना कम है, ना के बराबर है। और ट्रेनिंग के दौरान आपको इतना क्लियर कर दिया जाएगा जिससे आप ये निश्चिंत हो जाएंगे कि आप bakri_palan आप करने लायक हैं या नहीं है। तो ये आपका उत्सुकता जो चल रहा है कि हम bakri_palan करें या ना करें, जो छः पाँच चल रहा है दिमाग में, वो ट्रेनिंग में ही शांत हो सकता है कि आप कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, क्या संसाधन चाहिए तो आप करेंगे, क्या संसाधन आपके पास नहीं है तो ना करें। ये सभी चीज़ों को समझने के लिए कहीं ना कहीं ट्रेनिंग में आपको बैठना होगा। इस लाइन में अगर आप थोड़ा सा भी रुचि लेते हैं, आना चाहते हैं या उधेड़ बुन में हैं कि जाएं या ना जाएं इस लाइन में, तो उसका एक ही विकल्प है, कहीं ना कहीं से सरकारी संस्था, प्राइवेट संस्था, कहीं से सीखें जरूर, कुछ दिनों का कुर्बानी दें, कुछ समय अपना वेस्ट करना ही होगा आपको ट्रेनिंग के लिए, और आप सीख के कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, प्रणाम, धन्यवाद।